Welcome back to my YouTube channel Learning Brightly में आपका स्वागत है डियर स्टूडेंट्स। आज हम कर रहे हैं MCQ questions for class 10 English. Name of the book First Flight, chapter 2 Nelson Mandela Long Walk to Freedom. ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस को। क्वेश्चन नंबर 1 देखिए, just have a look. How does Mandela, Nelson Mandela define the meaning of courage? यानी कि नेल्सन मंडेला ने कैसे डिफाइन किया है करेज का मतलब साहस को। ठीक है, option A triumph over fear यानी कि जीत डर से, ट्रायम्फ ओवर लव यानी कि जीत प्यार के ऊपर, ट्रायम्फ ओवर सेल्फिश यानी कि घमंड के ऊपर जीत, या ट्रायम्फ ओवर पॉवर्टी गरीबी के ऊपर जीत। तो हमारा ऑप्शन कौन सा करेक्ट है? Option A is the correct one, triumph over fear, कि हमने डर के ऊपर जीत हासिल की है। उन्होंने ऐसे डिफाइन किया है साहस को। ठीक है, चलिए करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। Just have a look, see the next question. Where did ceremonies take place? यानी कि कहाँ पर ये सेरेमनीज हुई थी, यानी कि जो भी इतने सालों के बाद जो देश स्वतंत्र हुआ है तो ये सेरेमनी यानी कि एक तरह से ये उत्सव कहाँ मनाया गया? Option A Rockstone amphitheatre, Rockstone amphitheatre में, या option B sandstone amphitheatre, sandstone amphitheatre में, या option C glasstone amphitheatre, glasstone amphitheatre में, या option D none of the above, इनमें से कोई भी नहीं। तो देखिए आपका ऑप्शन कौन सा है correct? Option B is the correct one, sandstone amphitheatre. ठीक है, see the next one, just have a look. Question number third, which flame can be hidden? कौन सी ऐसी आग जो प्रज्वलित हुई जिसे छुपाया जा सकता था, नेवर एक्सटिंग्विश का मतलब जिसे बुझाया नहीं जा सकता था। First option A man's love, मनुष्य के प्यार को। Option B man's natural way, मनुष्य के प्राकृतिक स्वभाव को या उसके तरीके को, या ऑप्शन सी मेंस गुडनेस, मनुष्य की अच्छाई को, या फिर option D none of the above, इसमें से कोई भी नहीं। हमारा करेक्ट आंसर क्या है? हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी मेंस गुडनेस, कि मनुष्य की अच्छाई को छुपाया तो जा सकता है लेकिन बुझाया नहीं जा सकता। ठीक है, ये वो आग प्रज्वलित हुई थी। अब क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखिए, just have a look. Which day was the largest gathering of international leaders on Southern African soil? यानी कि वो कौन सा बड़ा इंटरनेशनल यानी कि एक तरह से बड़े सारे जो अंतर्राष्ट्रीय लीडर्स नेता आए थे साउथर्न अफ्रीकन सॉइल यानी कि साउथर्न अफ्रीकन की मिट्टी पर for the installation of Southern African first democratic यानी कि उनकी पहली लोकतंत्रात्मक सरकार नॉन रेशियल गवर्नमेंट जहाँ पर किसी प्रकार का जातीय भेदभाव नहीं होगा नस्ल के आधार पर, ठीक है। तो वो कौन सा दिन था लार्जेस्ट गैदरिंग होने वाली थी, which day? तो ऑप्शन देखिए, फर्स्ट नाइन्थ मई, नौ मई, ऑप्शन बी टेंथ मई, दस मई, ऑप्शन सी इलेवेंथ मई, ग्यारह मई, या ऑप्शन डी ट्वेल्थ मई। तो obviously option B is the correct one, tenth May, ठीक है। Just have a look, see the next one, क्योंकि इतने सालों बाद इनको आज़ादी मिली थी तो दस मई इन्होंने डिसाइड किया था। सो डियर स्टूडेंट्स, आप अपने सारे ऑप्शंस को ध्यान से सुने और क्वेश्चन को अच्छे से समझें और अपने आंसर को लर्न करें ताकि आप अपने बोर्ड में अच्छे मार्क्स सिक्योर करें, ठीक है। यही मेरा टारगेट है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखिए, what is the country's greatest wealth, यानी कि इसमें यह पूछा गया है कि किसी कंट्री की सबसे ग्रेटेस्ट का मतलब होता है कि एक होती है अच्छी, एक होती है बहुत अच्छी, एक होती है सबसे अच्छी, यानी कि ग्रेटेस्ट का मतलब महान संपत्ति क्या होती है, सबसे अच्छी संपत्ति क्या है। ऑप्शन ए इट्स मिनरल्स, इसके खनिज संपदा जो हमें भूमि से मिलते हैं, इट्स पीपल, ऑप्शन बी इसके लोग, ऑप्शन सी इट्स टेक्नोलॉजी, इसकी टेक्नोलॉजी यानी कि तकनीक, या option D none of the above, इसमें से कोई भी नहीं। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या है? हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी इट्स पीपल, इसके लोग, क्योंकि लोग हैं तो सब कुछ सही, नहीं तो कुछ भी नहीं। चलिए see the next one, question number six, what does depth of oppression create, यानी कि ये जो डेप्थ ऑफ ऑपरेशन क्रिएट, यानी कि जो यहाँ पर बताया गया है कि जुल्म की गहराई, डेप्थ ऑफ ऑपरेशन का मतलब होता है जुल्म की गहराई क्या उत्पन्न करती है। ऑप्शन ए ऑप्रेस्ड, यानी कि जो सहन करता है अत्याचार को, जुल्म को, या हाइट्स ऑफ कैरेक्टर, या उसका कैरेक्टर बहुत अच्छा उभर कर बाहर आता है। ऑप्शन सी पॉवर्टी को क्रिएट करता है, या फिर option D lack of freedom, यानी कि स्वतंत्रता नाम मात्र की होती है, नहीं होती बिल्कुल भी। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या है? हमारा करेक्ट आंसर है option B heights of character, ठीक है। सो द नेक्स्ट वन, जैसा have a look, question number seven, who यानी कि कौन, according to Mandela is not free, यानी कि कौन स्वतंत्र नहीं है, कौन फ्री नहीं है। ऑप्शन ए ऑब्सेसर, ऑब्सेसर का मतलब जो अत्याचार करता है, अत्याचारी। ऑप्शन बी ऑप्रेस्ड, यानी कि जिस पर अत्याचार किया जाता है, यानी कि दो जो अत्याचार को सहन करता है, ठीक है। या फिर option C A N वन एंड टू यानी कि ए एंड बी बोथ, या option D none of the above. तो which is the correct one? हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, यानी कि ऑब्सेसर और ऑप्रेस्ड, यानी कि एक तो वो जो दुखी करता है और दूसरा वो जो दुख को सहन करता है। ठीक है, ये दोनों ही है, इसलिए हमारा करेक्ट आंसर क्या है? Option C is the correct one. चलिए क्वेश्चन एट करते हैं। Which party did Mandela join? Mandela ji ने कौन सी पार्टी ज्वाइन की थी? Option A Indian National Congress, है ना, भारतीय राष्ट्रीय Congress. Option B African National Congress, Africa राष्ट्रीय कांग्रेस, या फिर option C National African Party यानी कि राष्ट्रीय अफ्रीकन पार्टी, या option D he did not join any party, उन्होंने कोई पार्टी ज्वाइन नहीं की थी। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या है? Option B is the correct one, African National Congress, African राष्ट्रीय कांग्रेस को उन्होंने ज्वाइन किया था। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number nine. Just have a look. What realizations did Mandela have of his boyhood freedom? यानी कि मंडेला जी यानी कि नेल्सन मंडेला ने बचपन से अपने मन में एक ऐसी धारणा रखी थी, उन्होंने रियलाइजेशन किया हुआ था कि आज़ादी क्या है। Option A it's just an illusion, यानी कि एक भ्रम है, या फिर second he was born free, बस वो स्वतंत्र पैदा हुए हैं, या option C freedom was meant for kids, यानी कि बचपन जो है यानी कि आज़ादी का मतलब केवल बच्चे हैं और कुछ नहीं, यानी कि बचपन में वो स्वतंत्र होते हैं खेलने के लिए, या option D he had no realization, उन्होंने कोई भी ऐसा रियलाइजेशन नहीं किया था। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या है? करेक्ट आंसर है इट्स जस्ट एन इल्यूजन, यानी कि एक भ्रम था, सच में आज़ादी नहीं होती। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number ten, why were two national anthem sung, यानी कि दो राष्ट्रीय गीत क्यों गाए गए? Option A to imply unity, unity एकता को दिखाने के लिए या एकता बनाए रखने के लिए, to mark end of the racial discrimination यानी कि जातीय भेदभाव, नस्लवाद के आधार पर जो भेदभाव था गोरे काले का उसको समाप्त करने के लिए, या option C to mark the end of the gender discrimination या फिर लिंग भेद, पुरुष और स्त्री के बीच में जो भेदभाव होता है उसको मिटाए रखने के लिए, या option D one and two both. तो हमारा करेक्ट आंसर क्या है? हमारा करेक्ट आंसर है डी, यानी कि आपका ऑप्शन ए भी करेक्ट है और ऑप्शन बी भी करेक्ट है, यानी कि ये दोनों करेक्ट है, इसलिए हमारा option D is the correct one. ठीक है, तो हमारा ऑप्शन क्या है? Option D is the correct one. See the next one, जैसा have look question number eleven, ग्यारहवां देखिए। Why sorry what did Mandela learn about courage? Mandela यानी कि नेल्सन मंडेला ने क्या सीखा साहस को लेकर? Option A it is absence of fear, यानी कि डर की अनुभूति, इसका मतलब एब्सेंस का मतलब डर नहीं है, या it is a triumph over fear यानी कि जीत हासिल करनी है डर के ऊपर, या फिर बोथ ए एंड बी यानी कि एक और दो दोनों ही सही है। Option D none of the above, इनमें से कोई नहीं है। तो हमारा आंसर क्या है? करेक्ट, हमारा करेक्ट आंसर है option B is the correct one, it is the triumph over fear. उन्होंने साहस को लेकर यह सीखा कि अगर हम सच में जीत हासिल करना चाहते हैं तो हमें डर से जीतना है, ठीक है, जो हमारे अंदर बैठा हुआ है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, what unintended effect did the decades of oppression and brutally had, यानी कि अनइंटेंडेड का मतलब होता है, एक होता है इंटेंडेड यानी कि इच्छा प्रकट करते हैं, यानी कि वो इंटेंशनली किया जाता है जानबूझकर। अनइंटेंडेडली का मतलब जो जानबूझकर ना किया जाए लेकिन इसका इफेक्ट पड़ा डिकेड्स तक। ऑपरेशन का मतलब जो शुद्धता थी एक तरह से, ठीक है। ऑपरेशन का मतलब जैसे कि मान लो इन्होंने बहुत जुल्म कहे, जुल्म करे, ब्रूटली का मतलब एक तरह से निर्मम हत्याएं की, निर्दयता को सिद्ध किया। ऑपरेशन का मतलब उत्पीड़ा यानी कि बहुत दुख दिए, ब्रूटली का मतलब निर्दयता से यानी कि लोगों के साथ बुरा व्यवहार किया, ठीक है। तो ऐसा क्या इफेक्ट पड़ा, इससे क्या हुआ? तो ऑप्शन ए देखिए, क्रिएटेड मैन एंड एक्स्ट्राऑर्डिनरी, उन्होंने एक्स्ट्राऑर्डिनरी मैन क्रिएट किए, करेज, विजडम एंड जेनरसिटी, जो साहस से भरे हुए थे, जिनके अंदर बहुत दिमाग था और जो बहुत उदार थे। या option B poverty and suffering, जिन्होंने गरीबी और दुख को जन्म दिया, पीड़ा ही पीड़ा। या बाइकआउट फ्रॉम फॉरेन नेशंस, या विदेशों ने भी इसका बहिष्कार किया। या option D second and third both. तो हमारा करेक्ट आंसर क्या है? हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, यानी कि जो इन्होंने अत्याचार किए निर्दयता से, लोगों के साथ अभद्रता, अमानवीय व्यवहार किया, जातीय रंग भेद की नीति को लेकर, इससे created man and extra of extraordinary यानी कि अलग से मनुष्य को पैदा किया, करेज साहस के साथ, विजडम बुद्धि के साथ और जेनरसिटी महान यानी कि उदार बन गए वो व्यक्ति, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, just have a look, see the next one. The structure they created यानी कि जो ढांचा इन्होंने तैयार किया, form the basis of the harshness, ठीक है, यानी कि बहुत कठोरता से, मोस्ट इनह्यूमन अमानवीय था, सोसाइटीज हमारे समाज के लिए, यानी कि जब हम अफ्रीका की बात करते हैं, of the world has ever known, जो संसार कभी जानेगा। What structure is Mandela talking about, वो किस स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं? Option A racial domination against the black skin, यानी कि काले लोगों के प्रति जो नक्सलवाद यानी कि रंग भेद की नीति थी, गोरे काले, ठीक है, उस नीति को, या पॉवर्टी एंड सफरिंग, गरीबी और उत्पीड़न, या डिस्क्रिमिनेशन, डिस्क्रिमिनेशन का मतलब होता है कि भेदभाव अगेंस्ट द पुअर, ठीक है, गरीबों को लेकर, या फिर ऑपरेशन ऑफ वुमेन यानी कि यहाँ पे महिलाओं के उत्पीड़न की बात की गई है, यानी कि महिलाओं के साथ अत्याचार, उनका शोषण किया गया। तो हमारा ऑप्शन कौन सा करेक्ट है? Option A is the correct one, racial domination against the black skin, यानी कि काले लोगों के प्रति गोरे लोगों ने जो नक्सलवाद यानी कि रंग भेद की नीति को जन्म दिया हुआ था वो था। डोमिनेशन का मतलब वो अपना डोमिनेट करना चाहते थे, वर्चस्व बढ़ाना चाहते थे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 14 देखिए, the spectacular array of Southern African jets display was a display of, यानी कि जो स्पेक्टिकुलर एरिया जो साउथर्न अफ्रीकन के वो क्या बताते हैं? ऑप्शन ए मिलिट्री प्रीशन यानी कि मिलिट्री की शुद्धता को बताते हैं। Option B military loyalty and democracy, उनकी वफादारी के साथ साथ लोकतंत्र को बताते हैं। या option C none of the above, इसमें से कोई भी नहीं है। या option D 1 and 2 both, ठीक है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या है? हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी 1 एंड 2 बोथ, जिसमें वो मिलिट्री प्रीशन, मिलिट्री की शुद्धता को बताते हैं, military loyalty and democracy, military की वफादारी और लोकतंत्रात्मकता को बताते हैं, ठीक है। See the next one, question number 15, just have a look. What was it that nation needed to be liberated from, यानी कि किसी भी देश को क्या ज़रूरत होती है उसकी स्वतंत्रता के लिए? ऑप्शन ए पॉवर्टी, गरीबी, ऑप्शन बी जेंडर डिस्क्रिमिनेशन यानी कि लिंग भेदभाव, ठीक है, या फिर डेप्रिवेशन यानी कि हानि, डिप्रिवेशन, ठीक है, या फिर ऑल द अबव यानी कि ये सभी। तो हमारा 15 का आंसर क्या है? ऑल द अबव यानी कि ये सभी कारण होते हैं जो किसी की आज़ादी के लिए ज़रूरी होते हैं, ठीक है। जैसे कि what was it that nation needed to be the liberate, liberated, liberated, sorry, liberated का मतलब होता है कि वो अपने आप को स्वतंत्र महसूस करे, ठीक है। तो ये सारे के सारे होते हैं। द नेक्स्ट वन, आज़ादी के लिए ज़रूरी है ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए। The next one, question number 16, what change brought international leaders to southern या साउथ अफ्रीका? क्या चेंज आया इंटरनेशनल लीडर्स के द्वारा साउथ अफ्रीका में? एंड ऑफ अपार्थाइड यानी कि नक्सलवाद, रंग भेद, गोरा काला, ये सब समाप्त हो गया। ह्यूमैनिटी मानवता, पीस शांति, ट्रेड नेगोशिएशन यानी कि व्यापार वार्ता हुई। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या है? हमारा करेक्ट आंसर है option A end of apartheid यानी कि जो गोरे काले का भेदभाव था, नक्सलवाद, यानी कि वो समाप्त हुआ। क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, क्वेश्चन नंबर 17 है how many deputy presidents were elected, कितने डेप्यूटी प्रेसिडेंट इलेक्ट किए गए थे उस दिन, नियुक्त किए गए? ऑप्शन ए 2 यानी कि 2, ऑप्शन बी 3 यानी कि 3, ऑप्शन सी 1 यानी कि 1, ऑप्शन डी नन, इसका मतलब कोई भी नहीं। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन ए 2 यानी कि 2, ठीक है। See the next one, the last question of this lesson, the When was the inauguration day, यानी कि इनॉग्रेशन डे कब था? ऑप्शन ए टेंथ मई, दस मई, ऑप्शन बी टेंथ मार्च, दस मार्च, ऑप्शन सी ट्वेंटी मई यानी कि बीस मई, ऑप्शन डी बीस मार्च यानी कि ट्वेंटी मार्च। तो which is the correct one? Obviously we know very well, हमने अभी भी आगे किया था एक क्वेश्चन। तो हमारा आंसर क्या है? ऑप्शन ए टेंथ मई यानी कि दस मई। तो डियर स्टूडेंट्स, आई होप कि आपको ये सारे आंसर्स अच्छे से समझ आए हैं, ठीक है। तो प्लीज़ आप इसे अच्छे से प्रिपेयर करें और अपने बोर्ड एग्जाम्स की तैयारी करें, ठीक है। आशा करता हूँ और I accept कि आपको वीडियो पसंद आई है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स को जो भी आपके नोन में है टेंथ क्लास में, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट ये सीखें और अपने बोर्ड के एग्जाम्स की तैयारी अभी से करें, ठीक है। तो मिलते हैं अपनी Next Video में। Till then good bye, thank you so much for listening to me attentively and carefully and have a nice day.